The Sizzling Katrina K.F. ने दिये है अपने Best Wishes आयुष शर्मा को उनकी फिल्म अंतिम दे फाइनल तृत के लिए आये बताते हैं आपको ख़बर डीटेल में पर उसे पहले हमारे चैनल को सुब्सक्राइब करना ना भूले नमस्ते दोस्तों मैं उशल का जवान और आप देख रहे है Movies Adda दोस्तों मैं आपको ये बता दू कि कल ही First Look Out हुआ अंतिम दे फाइनल तृत का जिसमें First Time Ever हमें देखने मिलेंगे भाईजान सल्मान खान और उनके जी जाजी यानि आयुष शर्मा opposite each other ये दोनों भी एक दूसरे के आमने सामने है और दोनों भी bare chested है दोनों की bodies बहुत beautifully उठकर देख रही है और First Look जो है वो बहुत ही बहतरीन है अब जैसे ही First Look Out हुआ तो अरपिता खान शर्मा ने fabulous ये कहतो दिया पर उसके बाद उन्होंने शेयर भी किये बहुत सारे पूरा का पूरा First Look जो है वो उन्होंने शेयर किया था अपने social media handle पर अब जब बात आई बाकी celebrities की तो Katrina Kaif first of the lot थी जिन्होंने आयुष शर्मा को all the best दिया है और उनका जो First Look है उसको शेयर करके Swipe Up लिंक भी डाली है अपने social media handles पर दोस्तों हम सभी जानते है कि Katrina Kaif का खान दान से यानि खान परिवार से बहुत ही नजदीकी रिष्टा है और वो हमेशा से फिर वो सल्मान खान हो अर्पिता खान हो या फिर आयुष शर्मा क्यों नहों वो सभी के लिए हमेशा खड़ी होती है हमेशा get-togethers में दिखती है हमें तो एक प्रकार का उनका बहुत ही अच्छा family relations है खान दान से तो इसी पर उन्होंने आयुष शर्मा को एक actor के तौर पे actor to actor best wishes दिये है and we hope and wish की Katrina कैफ कि ये best wishes रंग लाए आयुष शर्मा और भाई जान के लिए और ये फिल्म भी hit तो हो नी ही है आपको क्या कहना है इस बारे में ज़रू बताईए in the comments below we are waiting to hear you, this is Shulkachawan and you are watching Movies A Da धार्त शुक्ला ने आखिरगार तोड़ी है अपनी चुक्पी उनके misunderstood वीडियो पर आये बताते हैं आपको खबर टीटेल में पर उससे पहले हमारे चैनल को सब्स्क्राइब करना ना भूले तमस्ते दोस्तों मैं हुशुल का चवान आप देख रहे हैं Movies A Da दोस्तों मैं आपको ये बता दू कि हमारी जो सिधार्त शुक्ला है उनके बर्दे के दिन एक वीडियो था वो बहुत ही वाइरल हो रहा था उस वीडियो में हम सभी ने ये देखा था कि किस प्रकार से सिधार्त शुक्ला जो है वो किसी के साथ हातापाई में उतर आये थे अब दोस्तों मैं आपको ये बता दू कि बहुत से लोगों ने ये कहा कि सिधार्त शुक्ला ने पी हुई थी सिधार्त शुक्ला वस ड्रंक और वो जान पूछ करके सब के साथ लड़ाई जगडा कर रहे थे और वो विकाज उन्होंने पी रखी थी तो वो नशे के हालत में जो बाकी लोग है उनको मार रहे थे पीट रहे थे अब मैं आपको ये बता दूँ दोस्तों कि उसके बाद जब सच्चाई सामने आई तो ये समझ में आया कि ये जो दो लड़के थे जिनको सिधार्त शुक्ला पीट रहे थे वो असल में गुंडे थे और उनको पकड़वा कर दिया था सिधार्त शुक्ला और उनके जो जी जी है उन्होंने और फाइनली ये दोनों ही जो गुंडे थे उनको सलाखों के पीछे पопасा आया गया था अब जब सिधार्थ शुकला को इस बारे में पूछा गया हाली में, तो हाली में सिधार्थ शुकला ने ये बात कही है, कि ये जो बात है कि कभी भी किसी को भी आप गलत तरीके से दर्शाते हैं, किसी के भी बारे में गलत तरीके से बात पोटरे की जाती है, वो बहुत ही गल आइफ होती है and it's okay अभी let's move on तो फिर भी सिद्धार्ट शुक्ला ने अपना जो दिल है उसको बड़े दिल से बहुत ही अची तरीके से यह जो बात है उसको in a you know in good spirits लिया है तो आपको क्या कहना है सिद्धार्ट शुक्ला के इस बड़े दिल के बारे में और आपकी क्या र शुक्ला ने खुद कही है तो आपको क्या कहना है जो बताईए in the comments below we are waiting to hear you this is शुलका चवान and you're watching Movies Adda सल्मान खान और आयूश शर्मा पहले बार दिखेंगे स्क्रीन पर एक दूसरे के opposite आईए बताते हैं आपको कि first look अंतिम का कैसे दिख रहा है पर उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले तमस्ते दोस्तों मैं हुशुलका जवान और आप देख रहे है Movies Adda दोस्तों मैं आपको ये बता दू कि सल्मान खान और आयूश शर्मा स्टार फिल्म अंतिम दे फाइनल थृत ये जो फिल्म है ये मराथी फिल्म मुर्शी पैटर्न का रीमेक है और उसी के साथ-साथ ये भी बता दू कि ये जो फिल्म है वो बहुत जादा स्पेशल है क्योंकि इस फिल्म को डिरेक्ट किया गया है महेश मांजरे करने जो मराथी में बहुत बड़े हस्ती है पर यहां पर यानि हिंदी फिल्म में उन्होंने जितनी भी फिल्म्स की है हमेशा सल्मान खान के साथ क और दोनों भी एक दूसरे के साथ लड़ाई करते हुए नजर आ रहे हैं जहां सलमान खान जो है वो सिख कॉप का रोल प्ले कर रहे है तो वही फर गैंग्स्टर का रोल प्ले करते हुए नजर आने वाले है आयुश शर्मा इन दोनों के बीच बड़ी ही तगड़ी ऐसी लड आई दिख रही है पर जैसे हम सभी जानते हैं कि भाईजान सलमान खान के जो अक्शिन मूव्ज है वो भाई अलग ही लेवल पर है तो यहां पर भी आयुश शर्मा जो है वो दोड़ कर आते है और सलमान खान को एक पंच वारने की कोशिश करते हैं जिसे ब्लॉक कर देते ह सलमान खान बस इतना ही फर्स्ट लुक है पर इस पर से बहुत कुछ चीजे समझ में आ रही है क्योंकि यह जो फर्स्ट लुक है उसका जो बैग्राउंड है वो बहुत ही एकदम विलेज वाला बैग्राउंड यानि किसी गाव का बैग्राउंड लग रहा है और दोस्तों अगर मुर्शी पाटन के बारे मैं आपको नहीं पता है तो मैं आपको यह बता दू फिल्म जो है वह इसी पर बेस्ट है कि कैसे पहले जो किसान थे उनके जमीनों को हडप कर उनको सिफ पैसे थमा करके ग्लोबलाइजेशन हुआ था उस पर यह फिल्म जो है वो पूरी की सुनेंगे तो आपको हल्की सी जल्किया फिल्म की समझ में आएंगी तो आप बताईए मुझे कि आपको कैसा लगा सल्मान खान और आयू शर्मा का ये तगड़ा मुकाबला स्क्रीन पर पहली बार बताईए हमें इन दे कमेंट्स बिलो वी आ वेटिंग टिया यू दिस बर डीटेल में पर उससे पहले हमारी चैनल को सुब्सक्राइब करना ना भूले नमस्ते दोस्तों मैं हुशल का चवान और आप देख रहे हैं मुवी जड़ा दोस्तों मैं आपको ये बता दू कि सल्मान खान जो है वो जो है वो हमेशा हमेशा ही सभी को नाचते नचाते ह हुए नजर आते ही है पर मैं आपको ये बता दू कि ध्वनी भानुशाली जो है वो अब यंग जिन्रेशन की एक बहुत ही मशूर गाई का बन गई है और उनका जो नया सौंग है नयन उसको प्रमोट करने आई थी वो बिग बॉस सीजन 14 के घर और बिग बॉस सीजन 14 के व और जब ध्वनी को ये पूछा गया कि उनको क्या कहना है उनके इस experience के बारे में तो उन्होंने कहां मैं हमेशा से खुश होती हूँ सल्मान खान को मिलने के बाद और उन्होंने कई फोटोस भी शेयर किये है और उसके नीचे caption लिखा है कि हमेशा सल्मान सर आपको मिलकर मैं हमेशा से खुश होती हूँ पर खुशी की बात ये है कि आपको मेरा गाना भी पसंद आया और उस पर आपने डांस भी किया और ये बहुत ही बड़ी चीज है मेरे लिए वाकई दोस्तों भाई जान सल्मान खान को अगर आपका कोई काम पसंद आ जाए तो फिर वो काम माश आला ही होता है तो आपको क्या कहना है द्वानी के गाने के बारे में और सल्मान खान के डांस के बारे में जरूर बताईए in the comments below We are waiting to hear you मैं हुशुल का चवान और आप देख रहे है मुवी जद्दा असीम रियाज ने खारिच कर दी है वो सारी अफवाए जो ये कह रही थी कि उनका एक छोटा सा रोल है सल्मान खान के आने वाली फिल्म कभी एद कभी दिवाली में आए बताते है कि असीम ने क्या कहा है पर उससे पहले हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले नमस्ते दोस्तों मैं हुशुल का चवान और आप देख रहे हैं मूवी जड़ा दोस्तों मैं आपको ये बता दू कि असीम रियाज जो है वो बिग बॉस सीजन 13 के बाद से बहुत जादा महशूर हुए थे अब मैं आपको ये भी बता दू कि असीम रियाज एक प्रकार से सल्मान खान के साथ बहुत ही क्लोज है यह हम सभी जानते हैं क्योंकि वो सल्मान खान को भाई जान यानि अपने बड़े भाई के रूप में देखते हैं तो बहुत से लोगों ने अफ़ाय उड़ाने की कोशिश की थी कि सल्मान खान की आने वाली फिल्म कभी एद कभी दिवाली इसमें असीम रियाज का एक छोटा सा रोल है जिसमें असीम रियाज सल्मान खान के भाई का रोल प्ले करने वाले है दोस्तों मैं आपको ये बता तो कि असीम रियाज ने खुद चलकर ये बात को खारिज किया है और वो कहते है कि कोविट के वज़े से कभी एद कभी दिवाली ये जो फिल्म है वो शायद आगे नहीं बढ़ पारी है पर मैं जब बिग बॉस के घर में था तब ही से मुझे पता था कि कभी एद कभी दिवा और मैं आगे भी ऐसे बहुत से काम करना चाहता हूँ हाला कि उन्होंने ये भी कहा कि अगर मुझे ऐसा मौका मिलता है तो भाईजान सल्मान खान के साथ काम करने से कोई क्यों मना करेगा दोस्तों तो ये तो सभी को पसंद है पर असीम ने ये साफ साफ कहा है कि वेहम और जो और एक गाना है उस पर वो काम कर रहे है और जल्द ही उनका एक रैप सॉंग भी बाहर आउट होने वाला है तो आपको क्या कहना है असीम के इस बयान के बारे में और उसी के साथ-साथ क्या आपको थोड़ा सा दुख हो रहा है क्योंकि अगर असीम इस फिल्म में होते तो फिल्म और भी जादा खूबसूरत लगती पर आपकी क्या राय है तो रूब बताईए in the comments below We are waiting to hear you, this is शुलका चबान और आप देख रहे हैं Movies Adda